हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और यहाँ पर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश जो पुलिस कांस्टेबल का पेपर है उसको लेकर। और सबसे यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात है जिस चीज़ को लेकर बच्चे परेशान हैं कि 150 प्रश्न हैं और 120 मिनट में करने हैं, तो टाइम मैनेजमेंट किस तरह से किया जाए इस चीज़ को लेकर जो है हम यहाँ पर बात करेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए, सबसे यहाँ पर देखिए, आप सभी को पता है कि आपके जो लिखित परीक्षा है जो कि 17 और 18 फरवरी को होगी, है ना, 2024 को जो कि होने को है, उसमें चार टाइप के आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। एक तो सामान्य ज्ञान के, दूसरा सामान्य हिंदी का, तीसरा संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा के अंतर्गत प्रश्न होंगे, और चौथा जो होगा वो मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि और तार्किक क्षमता के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपके प्रश्न होंगे, है ना। लेकिन यहाँ पर इन्होंने चारों प्रकार के प्रश्न में कोई डिवाइडेशन नहीं किया है, ये बता दिया है कि सभी डेढ़ सौ प्रश्न होंगे आपके, लेकिन लगभग सैंतीस अड़तीस के लगभग आपका एवरेज आएगा, किसी में सैंतीस किसी में अड़तीस, इस तरह से आपके ये प्रश्न होंगे। तो आप टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, क्योंकि इसमें मैथ भी आएगी और रीजनिंग भी आ रही है, ये सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं और टाइम मिल रहा है क्वेश्चन से कम, एक मिनट भी नहीं मिल रहा है एक क्वेश्चन को, तो ये सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात है। और साथ ही साथ उससे ज़्यादा जो विचारणीय बात है वो है नेगेटिव मार्किंग, बहुत ज़्यादा है, पॉइंट फाइव की है, दो गलत उत्तर होने पर एक सही उत्तर काट लिया जाएगा। तो इसको लेकर भी बच्चे परेशान हैं कि जल्दबाजी में कहीं क्वेश्चन हमारा गलत ना हो जाए, कि हम सोचे बहुत अच्छा पेपर हुआ, जब चेक करें आके तो गलत क्वेश्चन बहुत सारे रहें और जिससे कि हमारी नेगेटिव मार्किंग में बहुत सारे क्वेश्चन कट जाएं। तो यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट को मैं आपको बताना चाहती हूँ। देखिए, आपको 120 मिनट जब मिले हैं तो आप यहाँ पर देखिए 40, 40 और 40, ठीक है, तीन पार्ट्स में अगर आप अपने मिनट्स को बांट लेंगे, जबकि यहाँ विषय तो चार हैं, लेकिन आप बांटेंगे यहाँ पर तीन पार्ट्स में, 40, 40 और 40। अब इनकी मैं पूरी आपको गणित बताती हूँ। 40 मिनट में आप कोशिश कीजिएगा कि सामान्य ज्ञान और हिंदी दोनों ही सॉल्व कर लें, क्योंकि इनमें क्या है, क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर बताना है, क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर बताना है। अब यहाँ पर क्या है, इन 40 मिनट में ये आपका मैनेजमेंट रहना चाहिए कि हिंदी में आप कम समय दें, सबसे कम समय आप हिंदी में दें, क्योंकि हिंदी में क्वेश्चन को पढ़ेंगे, हिंदी इजी भी आती है, हिंदी के आंसर आपको सटीक पता भी रहेंगे, जो जो आंसर आपको पता है उनको जल्दी जल्दी सॉल्व करते चलें। उससे थोड़ा सा ज़्यादा समय जो है वो आप सामान्य ज्ञान को दे सकते हैं। ओवरऑल 40 मिनट इस चीज़ के लिए रखें, उससे ज़्यादा मिनट इसके लिए ना रखें। अगर इससे ज़्यादा मिनट आपने इन दोनों विषयों पे लगा दिए तो आपके इन दोनों में से डेफिनेटली प्रश्न छूटेंगे, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि इन सब प्रश्नों में अब यहाँ पर ये जो प्रश्न आए जिनमें आपको 80 मिनट देने हैं, दोनों में 40 मिनट आप दीजिएगा गणित को, 40 रीजनिंग को, थोड़ा बहुत आगे पीछे एक दो मिनट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं कि बिल्कुल एक्यूरेसी रहे, आप घड़ी की टाइम जो है घड़ी की सुइयों पे ध्यान दें।
ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर क्योंकि इनमें हर प्रश्न को आपको पढ़ना पड़ेगा, प्रत्येक प्रश्न को जब आप रीड करेंगे, उसको समझेंगे, फिर उसको हल भी करना है, है ना, हल भी करना है। तो ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात है। इसलिए अगर आप यहाँ पर इस तरह से टाइम मैनेजमेंट करेंगे, चालीस मिनट इसे, चालीस इसे और चालीस इसे, तो आपके टोटल एक सौ बीस मिनट जो हैं वो कंज्यूम भी हो जाएंगे और आपके जो हैं अच्छे से पूरा मैनेजमेंट हो जाएगा। इसमें इसके साथ ये भी है कि जो जो क्वेश्चन आपको आते चल रहे हैं उनको सॉल्व करते चलिए। ऐसा ना हो कि मान लीजिए सामान्य ज्ञान के आपको बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, आपने क्या किया, अपनी जो क्वेश्चन बुकलेट है उस पर सही के टिक लगा लिए, लेकिन आपने जो गोले हैं साथ साथ नंबर वाइज आप काले करते नहीं चल रहे हैं तो भी दिक्कत हो जाएगी। ऐसी सामान्य हिंदी का है, ऐसी इसके साथ है, सेम इसके साथ है, साथ में गोले काले करते चलेंगे जिसका बिल्कुल सटीक आंसर आपको पता है। देखिए गणित में और रीजनिंग में तो आपका आंसर सटीक निकल के ही आएगा, उसमें ऐसा तो है नहीं कि रटा हुआ है मैं भूल गया हूँ या भूल गई हूँ आंसर, ऐसा कुछ है नहीं। तो इसमें तो जैसे ही आपका आंसर निकल के आ जाए, आपको लगे कि ऑप्शन में से ये वाला इसका करेक्ट आंसर है, तुरंत उस पर क्या है ओ एम आर शीट पे जाइए और ओ एम आर शीट पे उस नंबर पे जाके गोले को काला कर दीजिए बिल्कुल सही से, है ना। तो ये दोनों पोर्शन में इस तरह से आप रहेंगे। और सामान्य हिंदी और सामान्य ज्ञान में तो ये है कि जो क्वेश्चन आपको आते हैं उनको आप जल्दी से कर लीजिए और उनके गोले काले कर लीजिए, जो नहीं आ रहे हैं उनको दोबारा, क्योंकि इतना टाइम भी थोड़ा बचा के चलना है कि आप पेपर को एक बार पढ़ चुके हैं एक सौ पचास क्वेश्चन, एक से लेकर एक सौ पचास क्वेश्चन तक, फिर आपको दोबारा भी उन क्वेश्चन को एक से लेकर एक सौ पचास में जो छूटे क्वेश्चन हैं, छूट छूट भी तो जाएंगे, ऐसा थोड़ी कि सारे क्वेश्चन आप करते चलेंगे, जो छूटे हुए क्वेश्चन हैं उनको दोबारा से रीड भी करना है। हो सकता है जब हम दोबारा से क्वेश्चंस को पढ़ते हैं तो दोबारा को क्वेश्चन से पढ़ने पर हमें उसका आंसर समझ में आने लगता है ऑप्शन में। एक बार एक बार कभी-कभी पढ़ते हैं क्वेश्चन तो वो समझ में नहीं आता, लेकिन जब हम उसे दो तीन बार उसको रिपीट करते हैं तो हमें अच्छे से आंसर आ जाता है। तो इस चीज़ को सबको ध्यान में रखिएगा, तो आप डेफिनेटली अपना टाइम मैनेजमेंट कर पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे और सही क्वेश्चन करेंगे, गलत क्वेश्चन नहीं करेंगे। क्योंकि आप देखिएगा माइनस मार्किंग आपके लिए सबसे बड़ा यहाँ पर रोल अदा कर रही है। ये देखिए पूरा लिखा है कि पॉइंट फाइव की ऋणात्मक अंकन होगा, तो इस चीज़ को लेकर बिल्कुल ये सतर्क रहिएगा और गोले बिल्कुल सही भरिएगा। ये मैं पहले भी दिखा चुकी हूँ आपको, गोला भरने में बिल्कुल ऐसा नहीं कि कोई गोला आपने आधा भर के छोड़ दिया, या गोले पे डॉट ही लगा दिया, या गोले को आपने एक ऑप्शन के दो ऑप्शन भर दिए। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा हो जाता है तो उसको छोड़ दीजिए, अगले पे आ जाइए, उसको लेकर टेंशन मत कीजिए। तो इस तरह से अगर आप बिल्कुल सही से अपने गोले भरेंगे, राइट, देखिए राइट तरीका ये है गोला भरने का, और ये सारे तरीके गलत दे रखे हैं, तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। बिल्कुल रबर का इस्तेमाल करके, मतलब किसी भी गोले को मिट, गोले पर अगर आपने मार्क कर दिया है और मार्क करने के बाद उसको मिटाने की कोशिश मत करिएगा कि आप रबर का इस्तेमाल करें या ब्लेड का इस्तेमाल करें, या ब्लेड के साथ साथ बहुत से चाइनीज़ पेन चलते हैं उसमें, या वाइटनर का इस्तेमाल करें, तो इन चीज़ों का इस्तेमाल मत कीजिएगा क्योंकि इनसे आपको ही परेशानी होगी, आंसर आपका डेफिनेटली गलत होगा और अगर इस पर ऑब्जेक्शन उठाया गया तो हो सकता है वो हमारा ओ एम आर सीट आपकी कैंसिल भी हो जाए। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन जितने भी हों अच्छे से करिएगा, अच्छे से पढ़िएगा पूरा। और जिस पाली में मान लीजिए आपकी बाद में अगर जिसकी बाद की पाली में परीक्षा है किसी की, तो उसे ज़रूर फ़ायदा भी होगा क्योंकि पहले जिन पालियों की परीक्षा हो जाए तो पहले पाली की जो परीक्षा हो जाए किसी का भी, तो उसका पेपर लेने की कोशिश कीजिएगा कि आपको उसको पेपर मिल जाए। जैसे सत्रह को जिसकी फ़र्स्ट शिफ्ट में पेपर हो तो कोशिश कीजिएगा कि उसका पेपर मिल जाए आपको, या सत्रह की सेकेंड शिफ्ट में हो और आपका अठारह को पेपर है तो पेपर आपको अगर मिल जाता है तो पेपर को आप रीड करिएगा, उसके पूरे पेपर को भले ही हल ना करें, तो आपको ये समझ में आएगा कि क्वेश्चन किस टाइप का जो है आपसे बोर्ड पूछ रहा है। तो आप उस टाइप के क्वेश्चन को लेकर सजग रहेंगे। कभी-कभी उसी क्वेश्चन को रिपीट भी कर देते हैं दूसरी शिफ्ट में दूसरे तरह से, तो ये भी ध्यान रखिएगा क्योंकि ये जो U P triple S C में अक्सर होता है। तो इन चीज़ सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका जो पेपर है अच्छा होगा बिल्कुल, और अच्छे से आप पेपर दे पाएंगे और नेक्स्ट जो आपका लेवल होगा उस लेवल पर आप पहुंच पाएंगे। और आपका पेपर एक से ज़्यादा शिफ्ट में होगा तो नॉर्मलाइजेशन होगा, यानी कि सबका बिल्कुल ऐसा जो एक शिफ्ट में कैसा पेपर आया, दूसरी में कैसा, तीसरी में कैसा, चौथी में, चारों का नॉर्मलाइजेशन होगा। तो ये मत सोचिएगा इनका सरल आया हमारा टफ टफ आया, तो ये सब बोर्ड के काम है, इन कामों में ध्यान मत दीजिए। और पेपर आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा, केवल हिंदी के क्वेश्चन को छोड़कर, हिंदी का जो पेपर होगा उसको छोड़कर। और किसी भी प्रश्न में आपको संशय है तो तुरंत इंग्लिश वाले पोर्शन पे जाइएगा, इंग्लिश वाले क्वेश्चन को पढ़िएगा, कहीं मिस्टेक है, कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक है, कहीं टाइपिंग मिस्टेक है, क्योंकि अंग्रेजी का जो रूपांतरण है वो ही मान्य होता है। क्वेश्चन आपका हिंदी में अगर गलत टाइप किया हुआ है और इंग्लिश में उसको सही टाइप किया हुआ है उसी क्वेश्चन को, तो आप कितना भी कहते रहिए कि हमने हिंदी में पढ़ा था, हमने इसका गलत रीड हो रहा था तो हम आंसर नहीं दे पाए या कुछ नहीं, अगर इंग्लिश में सही दिया है तो उसको सर्वमान्य माना जाएगा। तो ये भी ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। इंग्लिश का वर्जन जो है सर्वमान्य माना जाएगा। तो पूरी यहाँ पर मुझे आपको जानकारी थी देनी थी कि टाइम मैनेजमेंट आप कैसे करें, और अगर आप इन सब बातों पे ध्यान रखेंगे डेफिनेटली आप अच्छे से अपना पेपर दे पाएंगे, पूरे टाइम में पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा।